Everyone, welcome to my channel. तो आज के tarot reading का टॉपिक है हु विल यू MARRY, और उनसे रिलेटेड बहुत सारी डिटेल्स, उनकी पर्सनालिटी, उनका नेचर, वो कैसे दिखते होंगे, क्या उनका career होगा, बहुत कुछ, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने दो पाइल रख रखे हैं, pile number one, pile number two. आप जो है pile नंबर वन को इस इमेज से भी चूज कर सकते हो या फिर अपने बर्थडे मंथ से चूज कर सकते हो। उसी तरीके से pile नंबर टू है, आप इस इमेज से चूज कर सकते हैं या फिर जो है अपने बर्थडे मंथ से चूज कर सकते हैं। नंबर वन, अगर आपने इस इमेज को चूज किया है या फिर आपका बर्थडे मंथ इसमें से आता है, तो चलिए देखते हैं आपकी किससे शादी होगी और वो किस तरीके के दिखते होंगे या क्या नेचर होगा और बहुत सारी डिटेल्स। कार्ड आ रहा है हमारे पास व्हील ऑफ फॉर्चून। शुरुआत बहुत अच्छी हुई है, डेस्टिनी है, फॉर्चून है। नेक्स्ट आ रहा है four of swords, okay. Next आ रहा है eight of pentacles. Taurus, Virgo, Capricorn की एनर्जी थोड़ी ज्यादा है, यहाँ पे सॉर्ड्स की एनर्जी भी आई है, तो एक्वेरियस, जेमिनाई और लीब्रा। नेक्स्ट आ रहा है टेम्परेंस, सेजिटेरियस एनर्जी, जुपिटर है, ऑफ। नेक्स्ट आ रहा है एम्प्रेस। बहुत ही पॉजिटिव कार्ड्स है, बहुत ही ज्यादा प्यारे कार्ड्स है। दूसरा देख लेते हैं, विनुशियन चीज भी आ गई है यहाँ पर। नेक्स्ट आ रहा है four of wands, participation. Next आ रहा है करेज, लियो एनर्जी आई है, इनर वॉइस, हाई प्रीस्टिस की एनर्जी है, पाइसिस एनर्जी है। तो यहाँ पर जो है पूरे बर्थ चार्ट में सारे प्लेसमेंट्स जो भी है प्लैनेट्स के, वो बहुत, अ, लगभग जो है वो बैलेंस्ड होंगे। नेक्स्ट आ रहा है रेबल, एम्परर का कार्ड आया है, एरीज एनर्जी, और लास्ट आ रहा है हमारे पास king of pentacles, Taurus energy, abundance. बहुत ही अच्छा पाइल है, बहुत ही ज्यादा जो है पॉजिटिवनेस दिखा रहा है। और दूसरी चीज मैं ये कहना चाहूंगी कि आपको कभी कोई दिक्कत नहीं होगी। ये पर्सन इंसान जो है, चाहे मेल हो चाहे फीमेल हो, ये आपको दिक्कत होने नहीं देगा। इस तरीके की एनर्जी है। यहाँ पर मुझे इस तरीके की शुरुआत ही ऐसी लग रही है कि हो सकता है इस पर्सन का, हालांकि सभी लोगों के लिए रेजोनेट नहीं करेगा, एस्ट्रोलॉजिकल, अ, चार्ट के हिसाब से कह रही हूँ, एक अंदाजा है कि इस पर्सन का शनि जो है वो बहुत ज्यादा तेज होगा। जिस पर्सन का शनि जो है वो तेज होता है, वो बहुत चीजें जो हैं, जो मतलब अकॉम्प्लिशमेंट्स है, जो सक्सेस है, वो बहुत जल्दी जो है, अ, अचीव करते हैं, उन्हें बहुत लंबा समय नहीं लगता। लेकिन ये पर्सन उस चीज को अपने हुनर से या मेहनत से और ज्यादा पॉलिश करके और बहुत कुछ अच्छा कर सकते हैं। दूसरी चीज ये है कि ये पर्सन अपनी डेस्टिनी खुद लिखते हैं। ईश्वर ने जो है उन्हें एक आशीष दिया है। जैसे कई लोगों की डेस्टिनी ऐसी होती है कि यही होगा और आपके साथ चाहे कितने भी कोशिश कर लो यही होगा तुम्हारे साथ।
ईश्वर ने आपको इस पर्सन को चांस दिया है कि वो पर्सन जो है अपने कर्मों से, हालाँकि सभी के कर्मों का फल जो है वो हमारी डेस्टिनी में या हमारे भाग्य में दिखता है, लेकिन ये पर्सन अपनी डेस्टिनी खुद लिखते जाएँगे तो मल्टीपल सोर्सेज ऑफ़ इनकम होगी इस पर्सन की। दूसरी चीज मैं ये कहना चाहती हूँ कि इस, इन पर्सन का चाहे मेल हो चाहे फीमेल हो, शुरुआत में जो career स्टार्ट किया होगा वो ज़रूरी नहीं है कि रिटायरमेंट तक वही career रहे। हो सकता है अगर ये जॉब इस समय कर रहे हैं, हालाँकि आपकी शादी की बात हो रही है तो इस समय मान लो कोई अच्छी सी ठीक ठाक जो है वो जॉब कर रहे हैं, लेकिन एंडिंग जो है मतलब रिटायरमेंट जो है वो एक बड़े बिजनेस के साथ करें, तो इस तरीके की चीज़ है। बीच में काफ़ी कुछ जो है चेंजेस आएँगे और पॉजिटिव चेंजेस मुझे दिख रहे हैं। नेक्स्ट आ रहा है four of swords. Four of swords जो है वो रेस्ट एंड रिविजिनेशन की बात कह रहा है, थोड़ा रिजर्वनेस होगी इस पर्सन की पर्सनालिटी में। दूसरी चीज है कि दुनिया ने इन्हें कहीं ना कहीं सताया होगा। सताया इन द सेंस ये होगा कि इमोशनली बहुत अच्छा बिहेवियर नहीं किया है। आजकल दुनिया किसी के साथ भी अच्छा बिहेवियर नहीं करती है, हमारे अपने क्राइटेरिया कुछ और होते हैं, दूसरों के लिए क्राइटेरिया कुछ और होते हैं, तो वही चीज़ इस पर्सन ने देखी होगी। तो इनको जो है फोकस्ड हो चुके हैं वो पूरी तरीके से कि मुझे अपना काम करना है, मेरी फैमिली है या कुछ जो इम्पोर्टेंट फ्रेंड होंगे, क्योंकि इनका जो सोशल सर्कल होगा वो बहुत कम होगा, बहुत बड़ा नहीं होगा कि हर समय पार्टी में जाते होंगे, नहीं। इस पर्सन को फोकस्ड रहना, डिटर्मिनेशन रखना बहुत पसंद होगा, अपना काम करना भला है और बाकी जो है चीज़ें बाद में आती हैं। तो ऐसी एनर्जी मुझे यहाँ पे नजर आ रही है, क्योंकि जैसे मैंने कहा दुनिया वालों ने इन्हें सताया है और इमोशनली सताया है। ये पर्सन अंदर से बहुत ज़्यादा इनोसेंट होंगे, प्योर सोल है, उसको जो है अपनी दुनियादारी में या कह सकते हैं कि जो हिपोक्रेसी होती है, ढोंग होता है, बोलना कुछ करना कुछ, तो उस चीज़ में जो है फंसाया गया होगा। बचपन में ये चीज़ हुई होगी या यंगर एज में भी हो सकती है, तो जिसकी वजह से इस पर्सन का मन कहीं ना कहीं टूटा है दुनिया के पर्सपेक्टिव में। तो ये बहुत ज़्यादा लोगों को पसंद नहीं करेंगे, ठीक है। जो इम्पोर्टेंट है या कोर वैल्यूज़ वाले हैं या जो इनके तरफ लॉयल्टी दिखाते हैं और उनकी आ, मतलब रिस्पेक्ट करते हैं, ठीक है। एक होता है कि सामने रिस्पेक्ट करना, पीछे जो है गाली देना या फिर जो है गॉसिप करना, वो ऐसे लोगों को पसंद नहीं करते हैं। तो ये पर्सन का जो सोशल सर्कल है वो बहुत कम होगा, मतलब छोटा होगा। नेक्स्ट आ रहा है eight of pentacles. Eight of pentacles जैसे मैंने कहा ये अपने धुन के मालिक हैं, इन्हें अपनी धुन है, मान लो आ, काम करने की धुन है कि मुझे ये भी करना है ये भी करना है, जो भी इनका प्लान हो, तो वो जो है सुबह ही शुरू हो जाएँगे या इस तरीके से जो प्लान बना रखा है उसके अकॉर्डिंगली चलेंगे। चाहे दुनिया कुछ भी कहे कि नाश्ता कर लो या कुछ और कर लो, लेकिन उन सब चीज़ों को पीछे हटाकर ये पर्सन अपना काम करना ज़्यादा पसंद करेंगे। इस तरीके की एनर्जी है, काम करना इन्हें पसंद है। दूसरी चीज़ ये है कि ये फैमिली को प्रोवाइड और प्रोटेक्ट करना चाहते हैं, चाहे मेल हो चाहे फीमेल हो। कई बार हमारी पेट्रियार्कल सोसाइटी में ये माना जाता है कि फीमेल्स जो है वो प्रोवाइड नहीं कर सकती, प्रोटेक्ट नहीं कर सकती, लेकिन ऐसा नहीं होता। कुछ जो है फीमेल्स की अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी आ जाती है या उनको उनकी परिस्थिति ऐसी बन जाती है कि उनको बाहर निकलना पड़ता है। तो यहाँ पे जो है मुझे हार्ड वर्किंग बहुत ज़्यादा लग रहे हैं, चाहे आप कोई भी काम करो, इसमें कोई टैग वाली बात नहीं होती है कि career है कि बड़ी पोस्ट है तभी आप मेहनत करते हो, छोटी पोस्ट है तो आप मेहनत नहीं करते हो, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। धीरे धीरे हर इंसान प्रोग्रेस करता है, तो इसी तरीके से मुझे यहाँ पे प्रोग्रेस भी दिख रही है। अपने काम को बहुत ज़्यादा मेटिकुलसली, मतलब बहुत ज़्यादा गंभीरता से और डिटेल में करना पसंद करते होंगे। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल अगर आपको कोई काम पसंद है तो कुछ लोग ऐसे होते हैं कि थोड़े केयरलेस होते हैं कि इधर का उधर हो भी गया तो क्या फ़र्क पड़ता है, लेकिन ये पर्सन ऐसा करना है, इसी तरीके से करना और ये इस तरीके से अच्छा लगता है। तो उस डिटेलिंग में हो सकता है इनका क्रिएटिव वर्क हो, अब डिपेंड करता है वेब डिज़ाइनर हो, गेम्स को डिज़ाइन करते हो, कार्टून्स होते हैं उसको डिज़ाइन, मतलब एनिमेशन का जो है काम हो सकता है, या फिर कोई और काम हो सकता है। अगर टीचर है तो ड्राइंग की टीचर हो सकती हैं या फिर आर्ट की टीचर हो सकती हैं, मतलब जिस चीज़ में बहुत ज़्यादा गंभीरता से ध्यान देने की ज़रूरत है, मैथमेटिक्स के टीचर हो सकता है या प्रोफेसर हो सकता है या फिर रिसर्च स्कॉलर हो सकता है, इस तरीके की चीज़ है। डॉक्टर है, अपना काम सर्जरी अच्छे से ध्यान से करते हैं तभी तो ठीक हो पाते हैं। तो वही चीज़ यहाँ पर आ रही है कि जो काम बहुत ज़्यादा ध्यान से और गंभीरता के साथ करा जाए, उस तरीके की जिम्मेदारी वाला काम, वो चीज़ है यहाँ पर। नेक्स्ट आ रहा है टेम्परेंस का कार्ड आया है। ये पर्सन बैलेंस्ड पर्सन है, इसके इमोशंस और इसकी जो स्पिरिचुअलनेस है या कह सकते हैं फिजिकल desires हैं, वो सारे बैलेंस्ड हैं। ऐसा पर्सन नहीं है कि uh, बहुत ज़्यादा फिजिकल desires है लेकिन इमोशंस नहीं है या कोई ऊपर नीचे, सब चीज़ें बैलेंस्ड है। जैसे मैंने कहा कि बर्थ चार्ट में भी प्लैनेट्स बहुत ज़्यादा बैलेंस्ड होंगे, कहीं अगर मरकरी है तो वीनस भी है, वीनस है तो पाइसिस भी है, इस तरीके की एनर्जी मुझे दिख रही है। दिखने में बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव दिखेंगे, अपनी एज से कम दिखते होंगे। अब ये कहने का मतलब ये है कि अगर मान लो वो थर्टी या थर्टी टू के होंगे, लेकिन वो दिखते जो है वो ट्वेंटी सिक्स, ट्वेंटी सेवन इस तरीके के दिखते होंगे। अपने आप को ग्रूमिंग करना पसंद करते होंगे या करती होंगी, अ, अपने आप को ठीक से रखना, मतलब एक प्रेजेंटेबल मोड में रखना, जेंटल वे में रखना, कि जैसे ऐसे नहीं कि किसी भी इंसान के सामने वो रफली दिख रहा है या उसको जो है सेंस नहीं है आ, कपड़े पहनने की या बात करने की या तरीका नहीं है, ऐसा नहीं है बिल्कुल भी, ठीक है। और ऐसा भी नहीं है कि बहुत ज़्यादा जो है फैशनिस्टा है कि भाई आ, जो हेयर कलर है वो लाल पीले हरे नीले कर लिए, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। यहाँ पर जो है जो एक जेंटलमैन की पर्सनालिटी होती है उस तरीके की है। और अगर आप वुमेन में जो भी चीज़ें देखते हो एक मॉडेस्टी के साथ, एक डिसेंसी के साथ कि बड़ी साड़ी पहने चाहे वेस्टर्न ड्रेस पहने तो मॉडेस्टी है, ज़रूरत से ज़्यादा स्किन का जो प्रदर्शन है वो ये पर्सन नहीं करेंगे, चाहे मेल हो चाहे फीमेल हो। तो बहुत ज़्यादा यहाँ पर इस तरीके की एनर्जी आ रही है, थोड़े से कंजर्वेटिव होंगे, दिखने में जो है ऐसा लगता होगा कि बहुत ज़्यादा ब्रॉड माइंडेड है और बहुत ज़्यादा जो है आ, आ, कह सकते हैं रेवोल्यूशनरिस्ट, जैसे कि जो लोग जो है दुनिया से अलग सोचते हैं वो तो है, लेकिन अपनी प्राइवेट लाइफ के लिए या अपनी फैमिली लाइफ के लिए बहुत ज़्यादा रिजर्व्ड होंगे। तो हर इंसान को इनकी पर्सनल लाइफ में हर चीज़ देखने का मौका नहीं मिलेगा, इस तरीके की एनर्जी है, ठीक है। नेक्स्ट आ रहा है एम्प्रेस। एम्प्रेस है, चाहे मेल हो चाहे फीमेल हो, जैसे मैंने कहा इनके जो है दिखने में यंग होंगे, ओवल शेप हो सकता है इनका फेस कट, या फिर जो है राउंड भी हो सकता है, या हार्ट शेप हो, माथा चौड़ा हो और नीचे जो चिन है वो चिजल्ड हो, मतलब थोड़ी आ, कह सकते हैं कि शार्प हो, ठीक है। शार्प नोज हो सकती है, हालांकि इंडिया में या जो भी ये पाकिस्तान, बांग्लादेश, नेपाल, यहाँ पर जो है बहुत ज़्यादा शार्प नोज नहीं मिलती है, थोड़ी बटन वाली नोज मिलती है, बट स्टिल जो है इस पर्सन की जो शेप होगी नोज की वो अच्छी होगी। फुल लिप्स हो सकते हैं, स्मॉल और फुल लिप्स हो सकते हैं, या फिर जो है थोड़े से बिगर लिप्स हो सकते हैं, लेकिन फुल लिप्स होंगे। दूसरी चीज़ मैं ये कहना चाहूँगी कि ये पर्सन जो है विन्यूशियन एनर्जी है, विन्यूशियन एनर्जी जो है वो लीब्रा कह सकते हैं रेगुलेट करते हैं। तो लीब्रा एनर्जी जो है इनकी, ये बैलेंस्ड पर्सन होंगे, जस्टिस वाले पर्सन होंगे, फेयर बैलेंस पर्सन होंगे। इनको इन्फ्लुएंस कर पाना मुश्किल होगा, इनको मालूम है क्या करना है, कैसे करना है, क्यों करना है। एक प्रॉपर विजन है इस पर्सन के पास, चाहे मेल हो चाहे फीमेल हो। तो दुनिया में क्या करना है या किस लिए जो है मैं इस दुनिया में आया हूँ या आई हूँ, तो उस तरीके की चीज़ है, किसी के बहकावे में आने वाले पर्सन नहीं है। अपने इमोशंस जो है वो सेटबैक में रखते होंगे, पीछे ही रखना पसंद करते होंगे, लेकिन इमोशंस हैं और ओवरवेलमिंग इमोशंस है। सेंसिटिव पर्सन है, एक्चुअली ओवर सेंसिटिव पर्सन है, ठीक है। तो इनको जो है कोई भी बात जो है अगर चुभ गई तो वो जो है सारी ज़िंदगी याद रखेंगे। इस इसमें हो भी सकता है कि कैंसर मून हो या फिर जो है पाइसिस मून भी हो सकता है, क्योंकि ये लोग जो है वो थोड़े से ओवर सेंसिटिव होते हैं और इसमें कोई गलत बात नहीं है कि कोई पर्सन ओवर सेंसिटिव है, सबका अपना अपना तरीका होता है। हमने मतलब एक थोड़ा सा अलग सा चीज़ अब मैं बोल रही हूँ कि समाज में ऐसे बोल दिया गया है कि हर चीज़ की इंसल्ट कर लो या हर चीज़ की खिल्ली उड़ा लो तो वो जो है फ़न है। नहीं, वो फ़न नहीं होता। बहुत बारी लोग जो है वो बाउंड्रीज को क्रॉस करके एक दूसरे को इंसल्ट करते हैं। हम सभी जो है वो ऐसी सिचुएशन को फेस करते हैं और कभी-कभी इग्नोर करना पड़ता है हमें, तो ये इंसान इग्नोर कर देते हैं, लेकिन वो उस इंसान को पसंद नहीं करेंगे जो भी इतना मतलब रफ बोलता है या बोलती है, या फिर जो है उनका तरीका जो है वो सही नहीं है। नेक्स्ट आ रहा है फोर ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है, पार्टिसिपेशन है, सेलिब्रेशन है। ये पर्सन की आ, पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों साइड्स एक्सट्रीम है। एक्सट्रीम मेरे कहने का मतलब है, जैसे मान लो अगर पानी बरस रहा है, मतलब वाटर है या रेन है, अगर रेन नहीं होती है तो सूखा पड़ जाएगा, और अगर रेन ज़रूरत से ज़्यादा आ जाती है तो फ्लड आ जाता है। तो उसी तरीके की चीज़ है। इमोशंस भी जो है थोड़े एक्सट्रीम है इनके, दिखाने में पैशनेट पर्सन होंगे, अपने काम की तरफ पैशनेट है, अपनी जो फैमिली लाइफ है या प्राइवेट लाइफ है, इंटीमेट लाइफ है, उसमें भी पैशनेट होंगे, लेकिन इमोशंस के साथ होंगे। तो इनके इमोशंस को समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होगा। थोड़े से ओवर सेंसिटिव पर्सन है तो ऐसी बातें ना बोलें जो उनको हर्ट हो, ठीक है। नहीं तो ये पर्सन जो है वो कहीं ना कहीं ग्रजेस रख लेंगे, या फिर आ, मतलब नेगेटिव वे नहीं है, लेकिन हर एक का नेचर अलग-अलग होता है, तो ग्रजेस रखेंगे तो वो जो है एक बाउंड्री क्रिएट कर देगा, फिर वो आपको अपने पास आने नहीं देगा। हालाँकि आपके साथ ऐसा नहीं होगा क्योंकि आप उन्हें क्यों हर्ट करोगे, लेकिन अगर किसी ने, क्योंकि मुझे यहाँ पे ऐसा दिख रहा है किसी ना किसी ने इन्हें आ, इन्हें हर्ट किया है। अब वो फैमिली फ्रेंड्स भी हो सकते हैं, टॉक्सिक फ्रेंड्स भी हो सकते हैं, क्लासमेट, कोई भी इंसान, ठीक है। तो जिसने जो है इन्हें हर्ट किया है, फिर जो है ये पर्सन उसकी शक्ल नहीं देखेंगे सारी ज़िंदगी, ठीक है। इस तरीके का एक्सट्रीम नेचर होगा। नेक्स्ट आ रहा है करेज आ रहा है, तो करेज जो है जैसे मैंने कहा चाइल्डहुड जो है वो थोड़ा ट्रॉमाटाइज्ड हो सकता है, या फिर ऐसा भी है कि इन्होंने काफ़ी कुछ महसूस किया है। जैसे मैंने कहा ओवर सेंसिटिव पर्सन है तो चीज़ों को डीपली महसूस करते हैं, जिस जिन चीज़ों पे लोग ज़्यादा ध्यान नहीं देते हैं, लेकिन इस पर्सन ने अपनी इज्जत खुद कमाई है, बहुत ज़्यादा वर्क किया है, हार्ड वर्क किया है, तो उसके बावजूद जो है वो अपने आप में शाइन कर रहे हैं। लेकिन जैसे मैंने कहा कि जो बदतमीज़ लोग होते हैं या इग्नोरेंट लोग होते हैं या जो टाइम पास के लिए या जो है सिर्फ और सिर्फ बदतमीज़ी करते रहते हैं, जो आजकल बहुत सारे लोग मिलते हैं, कहीं भी चले जाओ कोई ना कोई आपको ऐसा नमूना मिल ही जाएगा कि उसको बात करने की तमीज़ नहीं है, तो वो चीज़ जो है इस पर्सन को अच्छी नहीं लगती और वहाँ पे जो है इस पर्सन का कॉन्फिडेंस और गुस्सा दिखेगा, तो थोड़े से गुस्सैल भी हो सकता है। एरीज एनर्जी मुझे यहाँ पे लग रही है, ठीक है। मार्स एनर्जी आती है, जब मार्स आता है ना, मंगल ग्रह आता है, तो थोड़ा सा आ, कह सकते हैं कि आ, थोड़ा सा मतलब इंटेंसली फीलिंग है या इंटेंस जो है वो नेचर होता है। नेक्स्ट आ रहा इनर वॉइस है, जैसे मैंने कहा अंदर से बहुत ज़्यादा एक संत की तरीके से है। अगर इस पर्सन को बच्चे की तरीके से, इन द सेंस सिर्फ कहने के लिए, समझाने के लिए मैं कह रही हूँ कि अगर जिस तरीके से हम बच्चे के साथ ट्रीटमेंट करते हैं कि अगर उसके साथ कुछ गलती हुई है या उसने कोई गलती की है तो आप उसे डांटे नहीं, आप उसे समझाएं, तो ये पर्सन भी उसी तरीके का है। इस पर्सन को वर्ड्स ऑफ एफर्मेशन वाली love language बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। वर्ड्स ऑफ एफर्मेशन की love language मतलब कि आपके जो शब्द हों वो इस पर्सन को नुकसान ना पहुंचाएं या हर्ट ना करें, क्योंकि अगर ये हर्ट हुए तो ये जो है बैक ऑफ बैक अवे कर देते हैं या पुल अवे कर लेंगे कि अपनी एनर्जीज को या फिर जो है आ, अपना जो इमोशंस हैं उसको जो है पीछे हटा लेते होंगे। तो इस तरीके की एनर्जी मुझे दिख रही है। ये मून ओरिएंटेड भी होंगे पर्सन, मून रूल्ड होंगे, जैसे कि मैंने सेंसिटिव कहा, तो इनका बर्थ date जो है वो टू इलेवन ट्वेंटी हो सकता है, ठीक है। ज़रूरी नहीं है सभी के लिए रेजोनेट करे, लेकिन जो मून रेगुलेटेड लोग होते हैं उनका लगभग बर्थडे इसमें आता है। और दूसरी चीज़ ये है कि इस पर्सन को ये चीज़ करनी चाहिए, हालांकि ये आप देख रहे हो तो इस पर्सन को कभी भी पानी वेस्ट नहीं करना चाहिए। पानी वेस्ट करने से जो है कहीं ना कहीं इमोशंस जो है वो वेस्ट होते हैं। पानी और इमोशंस जो है लगभग एक सिंक्रोनाइजेशन में कहा जाता है, तो उसको जो है वेस्ट नहीं करना है। अगर आप भी सेंसिटिव हो या ओवर सेंसिटिव हो तो पानी वेस्ट करना बंद करो, जिससे आप अपने इमोशंस को जो है सही जगह पर लगा पाओ और अपनी तरक्की कर पाओ। नेक्स्ट आ रहा है एम्परर का कार्ड है, तो दिखने में बहुत ज़्यादा ओवरऑल एम्परर और एम्प्रेस दोनों ही आया है, तो यहाँ पर जो है आप दोनों की जोड़ी जो है वो सही सलामत रहेगी, जैसे कि कहा जाता है। दूसरी चीज़ ये है कि एम्परर की एनर्जी है, कमांडिंग पर्सन हो सकते हैं, इनकी जो जॉब होगी उसमें पर्सनालिटी और रिस्पॉन्सिबिलिटी दोनों का ही जो है अपना अपना एक महत्व होगा। दूसरी चीज़ यह है कि बाहर जो है इनकी एक स्ट्रॉन्ग पर्सनालिटी को देखकर लोग बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव या इम्प्रेस होते होंगे, लेकिन जैसे अंदर से मैंने कहा कि सेंसिटिव बहुत ज़्यादा है। दूसरी चीज़ ये है कि सोसाइटी का और इनका जो है छत्तीस का आंकड़ा होगा। ये सोसाइटी की ज़्यादा सुनना पसंद नहीं करते होंगे, इस वजह से नहीं करते होंगे क्योंकि उन्होंने सोसाइटी की सेल्फिशनेस को महसूस किया होगा बचपन में, ठीक है। अब वो कोई भी हो सकता है, कोई भी इंसिडेंस हो सकता है, किसी के लिए, सबके लिए अलग-अलग होगा, लेकिन कहीं ना कहीं उन्होंने सोसाइटी की सेल्फिशनेस को महसूस किया है कि सोसाइटी एक्चुअली में सेल्फिश होती है और वो एक्चुअली में सेल्फिश होती है। तो जिस वजह से जो है इस पर्सन ने सारा सारा फोकस जो है उनका वो अपने ऊपर या अपनी फैमिली लाइफ को या फिर अपने आप को बिल्ड करने में लगा दिया है। नेक्स्ट आ रहा है किंग ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी है, टॉरस एनर्जी है, बहुत ज़्यादा स्टेबल पर्सन होंगे। इनको जो है बियर्ड या मुस्टाच रखना पसंद होगा, कभी-कभी स्टाइल्स मतलब करते होंगे, कभी बियर्ड मुस्टाच रख ली, कभी किसी तरीके की रख ली, कभी किसी तरीके की रख ली। हालांकि मैं एक गर्ल हूँ, मैं एक वुमेन हूँ, तो मुझे नहीं मालूम कि कितने ज़्यादा बियर्ड या मुस्टाच के स्टाइल होते हैं, बट स्टिल जो है मेरे हस्बैंड रखते हैं, तो उसी हिसाब से जो है आ, कहीं ना कहीं ऐसा दिखता है कि ये पर्सन जो है उसी तरीके से रखते होंगे कि कभी कैसी रख ली, कभी कैसी रख ली, ठीक है। चलिए देखते हैं कुछ और कार्ड्स। मैजिशियन की एनर्जी आ रही है, तो जैसे मैंने कहा कि हर चीज़ अपने को जो पाना चाहते हैं या मैनिफेस्ट करना चाहते हैं वो पाके रहेंगे। नेक्स्ट आ रहा है हर्मिट, वर्गो एनर्जी है, और नेक्स्ट आ रहा है हायरोफेंट। ओके, तो यहाँ पर जो है जैसे मैंने पहले भी कहा था कि अंदर से संत इंसान है, चाहे मेल हो चाहे फीमेल हो, तो बहुत ज़्यादा प्योर सोल है, इसको हर्ट नहीं करना है। लेकिन इस पर्सन ने जैसे कि कहा जाता है कि डार्क नाइट ऑफ सोल जो है वो इसने एक्सपीरियंस की होगी। जिस तरीके से मान लो सिर्फ एग्जांपल दे रही हूँ, उसी तरीके का एक इंटेंस इनके साथ कोई ना कोई एक्सपीरियंस रहा होगा। सबके लिए अलग अलग होता है, चाइल्डहुड हो सकता है, यंग एज हो सकती है, कॉलेज में बुली करा गया हो, कुछ भी हो सकता है, ठीक है। तो वो चीज़ को इस पर्सन ने काफ़ी हद तक ओवरकम किया है। तभी मैं कह रही हूँ बार बार कि इस पर्सन को हर्ट मत करना। दूसरी चीज़ ये है कि इसको एग्जाम्पल के तौर पे मैं समझाती हूँ कि अगर आप किसी सुरंग में जा रहे हो, टनल में जा रहे हो और वहाँ पे अंधेरा है, तो आप किसी होप पे या उम्मीद से ही जो है आगे बढ़ते हो कि हाँ मुझे इसका रास्ता एंड होगा और मैं जो हूँ बाहर निकल पाऊंगा। तो ऐसी एनर्जी है इस पर्सन की। इन आ, ये पर्सन जो है अपने आप पे बहुत ज़्यादा विश्वास करता है, लेकिन आपसे जो है वो सपोर्ट ज़रूर मांगेंगे और इमोशनल सपोर्ट की इन्हें ज़्यादा ज़रूरत है। पैसे की, रुपए की, आ, सोसाइटी के स्टेटस की चिंता नहीं है इस पर्सन को, लेकिन इमोशनली जो है इस पर्सन को सपोर्ट चाहिए, क्योंकि जो इनके पास्ट में हुआ, चाहे किसी भी वजह से हुआ हो, लेकिन इस पर्सन को इमोशनली सपोर्ट जो है वो आपसे चाहिए होगा। नेक्स्ट आ रहा है हायरोफेंट की एनर्जी है। ये बहुत ही ज़्यादा ट्रेडिशनल पर्सन है, अपने जो आ, जो पर्पस है या कह सकते हैं ट्रेडिशनल वैल्यूज़ हैं उससे ओवरकम जो है बाहर नहीं जाते होंगे कि ऐसे पर्सन नहीं है कि रिबेलियस होके जो है कुछ भी उल्टा पुल्टा काम किया, नहीं। सोसाइटी से जो है इनका छत्तीस का आंकड़ा जैसे मैंने कहा कि वो है, लेकिन उसके बावजूद ये समझते हैं कि क्या चीज़ सही है क्या चीज़ गलत है, तो उस चीज़ का बड़ा अच्छा बैलेंस इस पर्सन में आपको दिखेगा। तो चलिए देखते हैं इनकी पर्सनालिटी से रिलेटेड कुछ चिट्स निकाल लेते हैं। लीडर, लिबरल, तो ये लीडर हो सकता है, लिबरल हो सकते हैं, हो सकता है ये जिस भी ऑफिस या बिजनेस करते हो तो वहाँ पे लीडरशिप क्वालिटीज जो है एग्जीक्यूट करते हो। मान लो अगर किसी बिजनेस के हैं तो उस मार्केट के जो है मार्केट एसोसिएशन के प्रेसिडेंट हो, ऐसे, ठीक है। या अगर जॉब में है तो वहाँ पर जो है सभी लोगों के ऊपर जो है एज ए लीडर काम करते हो। नेक्स्ट आ रहा है I S F P personality composer, तो उन्हें काम करना पसंद है। नेक्स्ट आ रहा है प्रोजेक्ट मैनेजर, इंटेलिजेंट, इनोवेटिव, तो बहुत ज़्यादा जो है ये पर्सन इंटेलिजेंट है और इनोवेटिव है। हेल्थ एंड प्रॉस्पेरिटी, हेल्थ और प्रॉस्पेरिटी का बहुत ज़्यादा ध्यान रखते होंगे, अपनी हेल्थ का बहुत ज़्यादा ध्यान रखते होंगे। नेक्स्ट आ रहा है सोलमेट ट्विन फ्लेम, तो ये आपके सोलमेट या ट्विन फ्लेम हो सकते हैं। नेक्स्ट आ रहा है क्लासी, तो दिखने में क्लासी होंगे, बहुत ज़्यादा जो है नॉर्मल जो है अटायर पहनते हो या कपड़े पहनते हो उसके बावजूद जो है बहुत ज़्यादा हैंडसम या ब्यूटीफुल दिखती होंगी। नेक्स्ट आ रहा है आई love you unconditionally, तो वो जो है आपसे ये कहना चाहेंगे कि वो जो है आपको जो है इस तरीके से प्यार करते हैं। नेक्स्ट आ रहा है ट्रैवलिंग, इन्हें ट्रैवलिंग बहुत ज़्यादा पसंद हो सकती है, या फिर जो है ट्रैवलिंग बिजनेस हो, टूरिज्म बिजनेस हो, एविएशन इंडस्ट्री में हो, जैसे टूरिज्म के थ्रू जो है, जैसे बिजनेस मार्केट होती है, इन द सेंस होटल हो या फिर जो है रेस्टोरेंट हो या इवन ढाबा ही क्यों ना हो, लेकिन उसी तरीके की जो है चीज़ों को करना या उस तरीके से रिलेटेड बिजनेस में जाना इन्हें पसंद होगा। नेक्स्ट आ रहा है यू आर गुड इनफ, तो उन्हें जो है आप ही और आप ही जो है पसंद आओगे। नेक्स्ट आ रहा है टैटू, तो हो सकता है इन्हें टैटू बनवाना पसंद हो या फिर टैटू ऑलरेडी बनवा रखा हो। अब सब लोग अलग अलग तरीके के बनाते हैं तो वो डिपेंड करता है। नेक्स्ट आ रहा है केमिस्ट्री, आप लोगों की केमिस्ट्री अच्छी रहेगी, बॉन्डिंग अच्छी रहेगी। नेक्स्ट आ रहा है हमारे पास शार्प नोज और चिन, जो मैंने पहले भी कहा था कि शार्प नोज या चिन जैसी चीज होगी। नेक्स्ट देख लेते हैं हेल्दी हेयर, इस पर्सन के हेल्दी हेयर होंगे, चाहे मेल हो चाहे फीमेल हो। नेक्स्ट आ रहा है डिजाइनर ब्रांडेड ड्रेसेस, तो यहाँ पर जो है इन्हें डिजाइनर ब्रांडेड ड्रेसेस की नॉलेज होगी या पहनना पसंद होगा, या फिर फ्रेंचाइज हो, जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर कोई ब्रांड ले लें, आ, कोई भी आ, अच्छा सा ब्रांड ले लो, मान लो यूनाइटेड कलर्स ऑफ बेनेटन ही ले लिया, तो उसकी जो है फ्रेंचाइजी रखना कि शोरूम है या मॉल है तो उसमें जो है कहीं ना कहीं अपनी दुकान चलाना या इस तरीके की चीज़। नेक्स्ट आ रहा है डीप वॉइस, वॉइस जो है वो बहुत अच्छी होगी, अगर फीमेल है तो शार्प जो है पिच होगी। और नेक्स्ट आ रहा है वाइट टीथ, तो अपनी हाइजीन का बहुत ज़्यादा ध्यान रखते होंगे। चलिए देखते हैं कुछ और चीज़ें इनकी पर्सनालिटी से रिलेटेड कि इनका career क्या हो सकता है। तो ये नर्स या डॉक्टर या साइकेट्रिस्ट हो सकते हैं, या फिर ये हो सकते हैं कि स्पोर्ट्स पर्सन हो सकते हैं, क्रिकेटर, स्विमर, फुटबॉलर। अब ज़रूरी नहीं है कि सब लोग जो है नेशनल लेवल के ही जो है स्पोर्ट्स पर्सन हो, ज़रूरी नहीं है, डिस्ट्रिक्ट लेवल पे भी होते हैं, कोचिंग भी करते हैं, कोचिंग करवाते भी हैं, अपनी एकेडमी भी होती है, तो इस तरीके की चीज़ है। गैलेंट ग्रेशियस, तो ये पर्सन जो है वो बहुत ज़्यादा करेजियस पर्सन होंगे, इतने ईजिली जो है हार मानने वाले नहीं होंगे। नेक्स्ट आ रहा है एचआर स्पेशलिस्ट, बहुत ज़्यादा जो है जैसे ह्यूमन रिसोर्सेज में हो सकते हैं, आ, लोगों को जो है आ, क्या कहेंगे रिक्रूटमेंट करना या उस तरीके से रखना। नेक्स्ट आ रहा है मेटिकुलस, तो जैसे मैंने पहले भी कहा था कि हर चीज़ पे अपना ध्यान रखना पसंद करते होंगे कि ये चीज़ मेरे लिए सही है या ये चीज़ मेरे लिए सही नहीं है, तो इस तरीके की एनर्जी मुझे नज़र आ रही है। अब देखते हैं कुछ ज़ोडिएक साइन या फिर जो है कुछ बर्थडे मंथ जो सिग्निफिकेंट हो। कैंसर आ रहा है ज़ोडिएक साइन में, एक्वेरियस, लियो, लियो तो मैंने बोला ही था, और नेक्स्ट आ रहा है टॉरस, तो आया था। ये सारे ही जो है इनका बर्थडे मंथ आ सकता है या फिर जो है ये बर्थ चार्ट में प्रोमिनेंट होंगे। अब देख लेते हैं कुछ बर्थडे मंथ, नवंबर, मई, March, जनवरी, एक और ले लेते हैं अगस्त। तो लगभग लगभग वही चीज़ें जो है फिर से आई हैं। तो चलिए देखते हैं कुछ सिग्निफिकेंट जो है अल्फ़ाबेट्स और कुछ नंबर्स। तो पहला अल्फ़ाबेट आ रहा है के, ओ, एफ, बी, वी। ये initials में हो सकते हैं, बीच में भी, नाम में भी हो सकते हैं, फर्स्ट नेम, मिडल नेम या लास्ट नेम में। नेक्स्ट देख लेते हैं एस, तो हो सकता है ये हो। अब कुछ नंबर्स देख लेते हैं, thirteen, nineteen, one, twenty eight, fourteen, sixteen और ट्वेंटी फाइव। हालांकि ये बहुत कम ही मैंने निकाले हैं, तो ज़रूरी नहीं है कि ये सभी लोगों से रेजोनेट करे। अब देखते हैं कि वो अपने love को किस तरीके से आपके सामने एक्सप्रेस करेंगे। तो मैं कुछ जो है सॉन्ग के लिरिक्स निकाल रही हूँ, तो आप देख लेना कि कौन सा लिरिक्स किस तरीके का है और वो किस तरीके की भावनाओं को एग्जीक्यूट करता है। तो पहला आ गया कौन तुझे एम एस धोनी मूवी का। तो इसी तरीके के सेंसिटिव पर्सन होंगे, जैसे कि मूवी में दिखाया भी था, लगभग उसी तरीके के पर्सन होंगे, रिजर्व्ड पर्सन होंगे और उसी तरीके का नेचर भी होगा। नेक्स्ट देख लेते हैं, इश्क हुआ आजा नचले, देख लेना मुझे याद नहीं है किस चीज़ का है, किस मूवी का है। नेक्स्ट आ रहा है क्या मुझे प्यार है वो लम्हे मूवी का। और नेक्स्ट आ रहा है आज से तेरी पैडमैन मूवी का। तो जैसे मैंने पहले भी कहा था कि बहुत ज़्यादा सेंसिटिव पर्सन होंगे, उसी तरीके से आपको खुश रखना पसंद ज़्यादा करेंगे, इस तरीके की एनर्जी है। चलिए देखते हैं इस एनर्जी से रिलेटेड कुछ चार्म्स देख लेते हैं, कोई सिग्निफिकेंट डिटेल हमें मिल जाए। तो यहाँ पर जो है भाई कैंसर एनर्जी बहुत ज़्यादा आ रही है, तो ये पर्सन कैंसर मून या सन मून राइजिंग हो सकते हैं। नेक्स्ट आ रहा है फोक आई है, स्पिरिचुअल कनेक्शन आया है, म्यूजिकल चार्म आया है, बहुत ज़्यादा म्यूजिक पसंद होगा, और एक कैक्टस आया। ओके, तो यहाँ पर जो है मैं ये कहना चाहूँगी कि कैक्टस जो है बहुत लंबे समय से सिंगल रहे होंगे या कभी कोई रिलेशनशिप रहा ही नहीं होगा इस पर्सन का। दूसरी चीज़ है म्यूजिकल चार्म आया है तो गाना गाना पसंद होगा, गाना सुनना पसंद होगा, कंपोज करना, इस तरीके की चीज़ें होंगी। यहाँ पे जो है लिरिक्स आए थे उसमें से भी कोई ना कोई इनको गाना पसंद होगा। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे स्पिरिचुअल कनेक्शन आ रहा है, तो आप दोनों का स्पिरिचुअल कनेक्शन होगा। अगर आप इस समय सिंगल हो, वो भी सिंगल है, कहीं ना कहीं कोई ना कोई रास्ता ऐसा बन जाएगा जिससे आप दोनों एक दूसरे के सामने आ जाओ। नेक्स्ट आ रहा है फोक आया है, तो फोक जो है इन्हें खाने पीने का शौक हो सकता है, चाइनीज़ खाना, इंडोनेशियन खाना खाना, थाईलैंड का खाना खाना। हालांकि सभी लोगों को पता नहीं होता है कि इंडोनेशियन या थाई में क्या डिफरेंस है, बट स्टिल इनको खाना खाने का शौक होगा। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे कैंसर एनर्जी आई है, जैसे मैंने कहा था रिजर्व पर्सन होंगे, लेकिन कैंसर जो है मून हो सकता है या फिर जो है सन मून और राइजिंग भी हो सकता है। चलिए मैंने जो एक सेगमेंट स्टार्ट किया था कि आपको कोई क्वेश्चन पूछना हो, चाहे इस reading से रिलेटेड हो, चाहे कोई और चीज़ से रिलेटेड हो, आप अपना क्वेश्चन पूछ सकते हैं, उसके मैं आंसर्स निकाल रही हूँ। उम्मीद है आपने अपना क्वेश्चन पूछ लिया होगा। हालाँकि ये जो है एक general reading है तो सभी लोगों के लिए अलग अलग तरीके से रेजोनेट करेंगे आंसर्स। आपको सिर्फ और सिर्फ जो है अपना एक सही जो है आंसर चुनना है। नेक्स्ट आ रहा है don't waste your time on waiting. तो कोई इंसान के लिए अगर वेट कर रहे हो, चाहे वो आपके एक्स हो या फिर कोई सिचुएशनशिप हो, तो उसके लिए टाइम वेस्ट ना करें। नेक्स्ट आ रहा है आंसर आपके लिए, ask for help from others. तो अगर कोई काम स्टार्ट करना चाह रहे हो, किसी चीज़ की जानकारी नहीं है या कोई भी चीज़ आपने पूछी है, तो उसका जो है आंसर ये है। नेक्स्ट आ रहा है नो नीड टू वरी। अगर आप बहुत ज़्यादा वरी कर रहे हो कि मेरी कभी शादी नहीं होगी या कभी ऐसा कुछ हो जाएगा, तो ऐसा नहीं है। हो सकता है आ, थोड़ा डिले हो जाए, क्योंकि सर्कमस्टांसेस जो आ, शादी के होते हैं कि सोशल सर्कमस्टांसेस या कह सकते हैं कि फाइनेंशियल सर्कमस्टांसेस बहुत कुछ मैटर करता है, इस वजह से जो है थोड़ा डिले हो जाता है। और नेक्स्ट आ रहा है लेट गो। तो ये पास्ट एनर्जी को लेट गो करने को कह रहे हैं कि आप जो डिजर्व करते हो आपको एक्चुअली मिलेगा। तो आप जो पुरानी एनर्जी है जिसके वजह से आप परेशान रहते हो या जो भी आपका क्वेश्चन हो, तो उसको जो है आपको लेट गो करना ही है, क्योंकि आपके लिए बहुत कुछ अच्छा है जो आप अभी नहीं देख पा रहे हो। ठीक है, तो pile नंबर वन ये थी आपकी reading. उम्मीद करती हूँ आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरा कंटेंट, रीडिंग्स और एनर्जीज अच्छी लग रही हैं तो प्लीज़ इस Channel को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you. Number two, अगर आपने इस इमेज को चूज किया है या फिर आपका बर्थडे मंथ इसमें से आता है, तो चलिए देखते हैं कि वो उनका नेचर या पर्सनालिटी किस तरीके की होगी। हमारे पास जजमेंट, स्कॉर्पियो एनर्जी है, इंटेंसिटी है इस पर्सन के अंदर। नेक्स्ट आ रहा है स्ट्रेंथ, लियो एनर्जी है। Four of pentacles, stable person है, प्रोटेक्टिव पर्सन है। Knight of pentacles, okay, pentacles की एनर्जी ज्यादा आ रही है, तो टॉरस वर्गो कैप्रिकॉर्न की एनर्जी है। और नेक्स्ट आ रहा है queen of cups, okay, Cancer, Pisces, Scorpio. Next देख लेते हैं कार्ड्स। ट्रांसफॉर्मेशन, डेथ का कार्ड आया है, सेवन ऑफ पेंटिकल्स, पेशेंस आई है। नेक्स्ट आ रहा है स्टार का कार्ड आया है, एक्वेरियस एनर्जी है। नेक्स्ट आ रहा है न्यू विजन, हैंगमैन या हैंग वुमेन। और नेक्स्ट आ रहा है क्वीन ऑफ पेंटिकल्स। तो यहाँ पर जो है दो क्वीन है, यहाँ पर डेथ का कार्ड है, जजमेंट है, तो स्कॉर्पियो एनर्जी और पेंटिकल्स की एनर्जी, मतलब टॉरस वर्गो कैप्रिकॉर्न की एनर्जी बहुत ज़्यादा हैवी है, इंटेंसली है। दूसरी चीज़ मैं ये कहना चाहूँगी, दिखने में ये पर्सन जो है अगर मेल है तो मैनली लगेंगे, जैसे आ, एक आउटलुक होता है पावरफुल मैन की तरीके से दिखेंगे। अगर फीमेल है तो पावरफुल वुमेन की तरीके से दिखेंगे। ऐसा नहीं है कि बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट फीचर्स हैं, इसकी वजह से कोई भी जो है उनसे कोई तरीके की बात कर ले और ये जवाब ना दें, तो ऐसा नहीं है। ये पर्सन दोनों ही, चाहे मेल हो चाहे फीमेल हो, पावरफुल होंगे अपनी अपनी एनर्जीज या अपने अपने क्वालिटीज़ में, इस तरीके की एनर्जी है। तो पहला कार्ड ही जजमेंट का आया है। ये पर्सन आपको डिवाइन की तरफ से एक तरीके से तोहफा समझ लो, इस तरीके से चीज़ होगी। अगर आपका ऑलरेडी ब्रेकअप हो चुका है या इस तरीके की चीज़ें हुई हैं आपकी लाइफ में, और अगर नहीं भी हुई हैं और आप इंतज़ार कर रहे हो, आपको ऐसा लग रहा है कि आ, बस कोई भी नहीं है, शायद मैं हमेशा अकेला रह जाऊं या अकेली रह जाऊं, इस तरीके की चीज़ है। या पेशेंस वाली बात आ रही है कि पता नहीं क्या होगा, ऐसी जो अनयूजुअल सी चीज़ है, अनसर्टेनिटी दिख रही है लाइफ में, वो चीज़ को ये पर्सन ख़त्म करेंगे आपके, क्योंकि ये डिवाइन की तरफ से भेजे जाएंगे। हर इंसान के साथ ऐसा होता है कि उसको ऐसा लगता है कि मेरा काम कभी नहीं बनेगा या पता नहीं कैसे बन पाएगा या क्या होगा, लेकिन ईश्वर को मालूम होता है, मतलब यूनिवर्स को मालूम होता है कि क्या चीज़ आपके लिए सही है, कौन सा इंसान आपके लिए सही है और वो कितना लंबे समय तक आपके साथ टिक पाएगा। ऐसी शादी, मतलब सिर्फ एग्जांपल दे रही हूँ कि ऐसी शादी करने का कोई मतलब नहीं होता जो छः महीने चले और उसके बाद ख़त्म हो जाए, तो ऐसी चीज़ नहीं होगी यहाँ पे। यहाँ पे लॉन्ग टर्म कमिटमेंट है। यहाँ पे मैं मेल फीमेल और बेबी देख रही हूँ, तो यहाँ पर जो है अगर आप बच्चे चाहते हो, बेबीज चाहते हो, तो उस पर्सन से ही होंगे और ये अपने आप आएंगे। और ये तब आएंगे जब आपके साथ जो है ट्रांसफॉर्मेशन आपकी हो चुकी होगी, आपकी हैवी ट्रांसफॉर्मेशन हो चुकी होगी। मेरे कहने का मतलब ये है कि अगर जैसे आपका ब्रेकअप या डिवोर्स हुआ है, डिपेंड करता है आपकी किस सिचुएशन के हिसाब से है, ठीक है, तो वो चीज़ में आप उस चीज़ को let go कर पाओगे। हालांकि pile 1 में भी थोड़ी सी एनर्जी थी, लेकिन यहाँ पे इंटेंसली ज़्यादा एनर्जी है। आप उस चीज़ को let go करोगे और ये नहीं है इसका मतलब कि आप फॉरगिव करके जो है आप भूल जाओगे सब कुछ, नहीं, बिल्कुल भी नहीं। लेकिन आपने जो है उससे एक तरीका होता है कि एक जैसे मान लो छोटी लाइन आपने खींची, ठीक है, और उसके सामने जो है उसे बिना काटे कोई और बड़ा काम करके दिखाना है, तो आप उससे बड़ी लाइन खींच दोगे उसके सामने, तभी जो है वो चीज़ आ जाएगी। तो वो जो समझदारी है या विजडम है या एक तरीका है कि लाइफ को मुझे एक्चुअली में हैप्पीनेस के थ्रू जीना है, ना कि किसी पर्टिकुलर इंसान के आगे पीछे डोलना है, तो वो चीज़ में आप आगे बढ़ोगे। नेक्स्ट आ रहा है स्ट्रेंथ का कार्ड है, तो स्ट्रेंथ लियो एनर्जी को दिखाता है। आप बहुत ज़्यादा स्ट्रेंथफुल ब्रेवरी वाले पर्सन होंगे, ये भी ब्रेवरी वाले पर्सन होंगे। आपके जो spouse होंगे, चाहे मेल हो चाहे फीमेल हो, डरते नहीं होंगे किसी से भी इजीली।
ठीक है? और दूसरी चीज़ ये है कि अपने बात पर टिके रहना, ऐसा इंसान होगा मतलब जो आ, कह सकते हैं अगर प्रॉमिस किया है तो उसको जो है निभाने की पूरी पूरी कोशिश करेंगे। और अगर मान लो कोई प्रॉमिस नहीं भी निभा पाए तो आपको बता देंगे कि ये जो है मैं अगली बारी कर दूँगा। तो यहाँ पे ट्रुथफुल पर्सन है लॉयल पर्सन है आ, ऐसे पर्सन नहीं है कि कोई गेम खेले या जो है झूठ बोले रिलेशनशिप में, ऐसे पर्सन नहीं है। नेक्स्ट आ रहा है फोर ऑफ़ पेंटिकल्स की एनर्जी है। इस पर्सन के लिए स्टेबिलिटी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, money बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Money इन द सेंस ये है कि money सिक्योरिटी लेकर आता है और वो एक्चुअली में सिक्योरिटी लेकर आता है। आपके पास सब कुछ है, बहुत इमोशंस अच्छे हैं, बहुत अच्छा पति है या बहुत अच्छी पत्नी है, लेकिन उसके बावजूद जो है money नहीं है आपके पास, तो ना ही आप अपनी नीड्स को, जो नॉर्मल बेसिक नीड्स होती है उसको फुलफिल कर पाओगे, ना अपने बच्चों की नीड्स को फुलफिल कर पाओगे, तो उस चीज़ का कोई फ़ायदा नहीं है। तो ये पर्सन जो है काफ़ी ज़्यादा इन्वेस्टमेंट में यकीन रखते होंगे। हो सकता है इन्होंने कॉमर्स पढ़ी हो या फिर जो है मैनेजमेंट का कोर्स किया हो या stock market, share market, mutual funds, इस तरीके के इंश्योरेंस एजेंट, इस तरीके की चीज़ें हो सकती है। हालाँकि सबके लिए अलग अलग चीज़ें होंगी कि क्या वो मैनेज करते हैं, क्या वो नहीं मैनेज करते हैं, वो अलग चीज़ है। लेकिन पैसे से इनका रिलेशन हो सकता है। अगर ये जॉब में है, अगर सरकारी जॉब में है तो आईआरएस हो सकते हैं, हालाँकि हर कोई आईआरएस नहीं होता है, कोई सेबी से रिलेटेड हो सकते हैं, बहुत सारे इंस्टीट्यूशंस हैं, ठीक है। तो वो चीज़ जो है यहाँ पे मुझे दिख रही है। या फिर प्राइवेट इन्वेस्टर हो सकते हैं, इन्वेस्टमेंट बैंकर हो सकते हैं, इस तरीके की चीज़ें। नेक्स्ट आ रहा है knight of pentacles. Knight of pentacles जो है इन ये पर्सन थोड़ा स्लो है। स्लो इन द सेंस ये है कि अ, अपने जो इमोशंस है या जो भी feelings है उन्हें बहुत अच्छे से एक्सप्रेस नहीं कर पाते होंगे ना, समय लगता होगा। हर एक की स्पीड अलग अलग होती है, कुछ लोग जल्दी कर लेते हैं, कुछ लोग देर से कर पाते हैं। ये पर्सन होगा रोमांटिक, लेकिन एक्सप्रेस करने में जो तरीका है वो थोड़ा स्लो हो सकता है, या ये कह लो कि ओवरली रोमांटिक ना होगा, थोड़ा प्रैक्टिकल रोमांटिक। प्रैक्टिकल रोमांटिक कहने का मतलब ये है कि अगर कोई इंसान बहुत ही ज़्यादा रोमांटिक है तो वो आपको फ्लावर ला के दे रहा है, ये पर्सन क्या करेंगे कि आपको जो है गोल्ड की चेन ला के देंगे। देखने में मतलब अच्छा लग रहा है सुनने में कि गोल्ड की चेन मिलेगी, लेकिन इस पर्सन का पर्सपेक्टिव ये है कि मैंने गिफ्ट भी दिया और इन्वेस्टमेंट भी कर दिया। इस तरीके की चीज इस पर्सन के दिमाग में हमेशा रहेगी। नेक्स्ट आ रहा है क्वीन ऑफ कप्स की एनर्जी है। ये पर्सन हर इंसान के लिए इतने सॉफ्ट नहीं होंगे, हर इंसान को अपनी जिंदगी में आने नहीं देते होंगे और हर इंसान के लिए जेंटल नहीं होंगे। हालाँकि एक ओवरऑल पर्सपेक्टिव के हिसाब से अगर दुनिया इन्हें देखती है तो एक अच्छे इंसान के वे में इन्हें जाना जाता होगा, इनकी रिस्पेक्ट होगी और एक जेंटल पर्सन की तरीके से ही देखा जाएगा। लेकिन इनकी एक अपनी रूटीन होगी या कह सकते हैं इनकी अपनी एक फैमिली लाइफ है या इंटीमेट लाइफ है, उसमें जो है किसी का इंटरफेरेंस इन्हें बर्दाश्त नहीं होगा। इस इंसान को बच्चे बहुत ज़्यादा पसंद होंगे, चाहे अपने हो चाहे जो है जैसे परिवार में होते हैं कि चाची मामी इस तरीके से, या जॉइंट फैमिली है तो उस तरीके से, तो वो चीज़ जो है इस पर्सन को बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। नेक्स्ट आ रहा है ट्रांसफॉर्मेशन। जैसे मैंने पहले भी कहा था कि आपकी ट्रांसफॉर्मेशन होगी, इस पर्सन की ट्रांसफॉर्मेशन होगी, आपकी हो सकती है, उनकी हो सकती है, दोनों की हो सकती है। तो हर चीज़ में इस तरीके की चीज़ें दिखेंगी कि बहुत ज़्यादा मेच्योर इंसान है, और मेच्योरिटी जो है वो विजडम से आती है, एक्सपीरियंसेस से आती है, ना कि उसकी ज़रूरत है कि शक्ल पे देखिएगा। तो इस चीज़ को मत सोचना कि लुक्स जो है वो बहुत ज़्यादा मेच्योर दिखेगी या जो है थोड़े ओल्ड एज में दिखेंगे, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ये पर्सन जो भी इनकी एज होगी एग्जैक्टली लगभग वैसे ही दिखेगी। मान लो अगर थर्टी वन या थर्टी के हैं तो लगभग दिखेगा कि ट्वेंटी नाइन या थर्टी के हैं, इस तरीके की चीज़ दिखेगी। दूसरी चीज़ है कि जैसे ट्रांसफॉर्मेशन हुई है तो बहुत ज़्यादा इन्होंने एक्सपीरियंस किया है लाइफ को और लोगों ने इन्हें एक्सपीरियंस करवाया है, जिससे इस पर्सन ने विजडम गेन करी है और इस विजडम को जो है वो अपनी लाइफ में यूज करते हुए आगे बढ़ेंगे। नेक्स्ट आ रहा है सेवन ऑफ पेंटिकल्स। तो ये पर्सन के पास पेशेंस बहुत ज़्यादा है। जिस तरीके से फार्मर कोई सीड को सो कर देता है, बीज को जो है वो उगाने की मतलब रोप देता है और उसके बाद जो है फसल होती है, तो एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड है कि आ, मतलब तीन से छः महीने तक के बीच में फसल आएगी और इस इस तरीके से आएगी। तो वही चीज़ जो है ये पर्सन भी करता होगा कि पहले प्लान करेंगे जो चीज़ करनी है, फिर उसको एग्जीक्यूट करेंगे और उसका वेट करेंगे कि मुझे रिवॉर्ड कैसे मिलेगा। जैसे कि इस कार्ड में भी ये है कि एक प्रेग्नेंट वुमेन है, तो अगर जो बेबी कंसीविंग से लेकर बेबी आने तक के बीच में नौ महीने लगते हैं एक ह्यूमन लाइफ में, तो वही चीज़ जो है ये पर्सन उस चीज़ को पेशेंस के साथ जो है धैर्य है इस पर्सन में कि वो जो है यकीन रखेंगे कि हाँ मेरा समय आएगा और मुझे जो है रिवॉर्ड मिलेगा और ये पर्सन उसको कर दिखाएंगे। दूसरी चीज़ ये है इस पर्सन को पेंटिंग बहुत ज़्यादा पसंद हो सकती है, आर्टिस्टिक कोई भी एक्सप्रेशन पसंद हो सकता है। जैसे मैंने कहा कि वो अपने इमोशंस को बहुत ज़्यादा बहुत अच्छी तरीके से एक्सप्रेस नहीं करते होंगे, लेकिन जैसे आर्टिस्ट वे में पेंटिंग बना लेना या गाना कंपोज कर लेना या फोटोग्राफी करना या इस तरीके की चीज़ है जिससे ये पर्सन अपने इमोशंस को, अपने मन की जो चीज़ें हैं, या लिखना, राइटिंग करना, जर्नल लिखना, ऐसे चीज़, तो ये जर्नलिस्ट भी हो सकते हैं। तो ये पर्सन जो है वो अपने मन की जितनी भी चीज़ें हैं वो सारी चीज़ें उस पर उतारते होंगे। नेक्स्ट आ रहा है सन का कार्ड, स्टार का कार्ड आया, सॉरी, ठीक है। तो स्टार जो है वो एक्वेरियस एनर्जी को दिखाता है। ये पर्सन बहुत ज़्यादा होपफुलनेस वाले पर्सन होंगे, ऑप्टिमिज्म वाले पर्सन है, इनकी एक अपनी ही शाइन है। इस पर्सन को मून बहुत ज़्यादा पसंद होगा या फिर जो है खुला आसमान बहुत ज़्यादा पसंद होगा, बीचेस बहुत ज़्यादा पसंद होंगे, या फिर जैसे आ, जैसे पानी में जो है वो एक आ, कहते हैं कि एक ऑर्गेज्म होता है, ऑर्गेनिज्म होता है, क्या नाम था उसका, आई थिंक बायो में नॉक्टलिस कुछ ऐसा है, तो I don't know कि एग्जैक्टली क्या है, तो वो जो है रात में चमकता है, तो वो चीज़ जो है इस पर्सन को बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। रातों में बैठकर बातें करना, आपसे घंटों ये बात कर सकते हैं, इस तरीके की चीज़ है। लेकिन एक्सप्रेशन जब आएगा कि जैसे रोमांटिकली वो चीज़ है कि जैसे लड़कियों को पसंद है कि मुझे चॉकलेट्स या रोज़ दो, लेकिन ये पर्सन जो है गोल्ड की चेन ला के देगा या फिर जो है कपड़े ला के देगा या सैंडल्स ला के देगा, इस तरीके की चीज़ें जो तुम्हारे लिए यूजफुल हो, ऐसी चीज़ है। अगर मेल हो तो वही चीज़ फीमेल भी करेंगी कि आ, ये नहीं कि सिर्फ और सिर्फ जो है कोई ऐसी चीज़ दे दी जो आपके काम की नहीं है, आ, लेकिन वो जो है अगर हो सके तो वो वॉच दे दे जो तुम्हारी वॉच ख़राब हो गई हो, या इस तरीके की चीज़ है, या कोई डायरी या पेन दे दे जिससे तुम अपना काम अच्छे तरीके से कर सको। नेक्स्ट आ रहा है न्यू विजन आई है, हैंग्ड मैन की आ, कार्ड आया है। यहाँ पर जो है आपका पर्सपेक्टिव और उनका पर्सपेक्टिव एक दूसरे के साथ आकर चेंज होगा, इस तरीके की एनर्जी है यहाँ पर। आ, मेरे कहने का मतलब ये है कि आपका दुनिया को नज़र नज़रिया देखने का, इस पर्सन का नज़रिया देखने का, दोनों थोड़ा डिफरेंट हो सकता है, लेकिन आप दोनों जैसे ही एक दूसरे के साथ आओगे काफ़ी कुछ सीखोगे, काफ़ी कुछ जो है इंजॉय करोगे, लेकिन सीखोगे भी एक दूसरे से कि नहीं जो मैं अभी तक सोचता था या सोचती थी तो वो चीज़ नहीं है एग्जैक्टली, उससे कुछ अलग भी हो सकता है। तो इस तरीके की एनर्जी यहाँ पर है। नेक्स्ट आ रहा है जैसे क्वीन ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी आई है, बहुत ज़्यादा मेच्योर पर्सन होंगे, स्टेबल पर्सन होंगे। यहाँ पे मुझे ये चीज़ नज़र आ रही है, मेल भी बहुत ज़्यादा स्टेबल है, फीमेल भी बहुत ज़्यादा स्टेबल है। बिजनेस वुमेन हो सकती है या बिजनेस मैन हो सकते हैं, या अगर जॉब कर रहे हो तो जॉब के तरीके से है, कोई ना कोई काम धंधा ज़रूर होगा यहाँ पर। ऐसा नहीं है, यहाँ पे ज़्यादातर मुझे ऐसा लग रहा है कि हाउस वाइफ नहीं है अगर फीमेल है, और अगर मेल है तो तो काम करना ही पड़ेगा, तो इस तरीके की चीज़ है। दूसरी चीज़ ये है कि आपको बैंगल्स पहनना या उनको पहनाना बहुत ज़्यादा पसंद होगा। आपके हेयर में जो एक्सेसरीज होती हैं, डिफरेंट डिफरेंट टाइप के क्लिप्स होते हैं, जो भी हेयर एक्सेसरीज आती हैं वो सारी आपको गिफ्ट करना, ऐसी चीज़ें पसंद करेंगे। जैसे मैंने कहा कि आपकी यूज़फुल चीज़ हो तो वो चीज़ इस पर्सन को पसंद होगी। नेक्स्ट देख लेते हैं। एक चीज़ और कहना चाहूँगी, हालांकि इंडिया में या आसपास के देशों में जो है वो ब्लैक या ब्राउन हेयर ही ज़्यादा होता है, लेकिन हो सकता है इस पर्सन को कलर करवाना पसंद हो और वो भी थोड़े से ब्लॉन्ड। अब सारे जो है कलर नहीं करवाएंगे, या फिर ये भी हो सकता है कि सारे बाल जो है मतलब जो पूरे हेयर है, फुल हेयर है, वो ब्लॉन्ड ना करवाए जाए लेकिन स्ट्रीक्स रखी जाए, तो इस पर्सन को वो पसंद हो सकता है। या फिर कर्ल्स करवाना पसंद हो सकता है, या फिर ये जो है आ, कुछ आ, मुझे टेक्निक तो एग्जैक्टली नहीं पता है, लेकिन उसमें जो है कुछ केराटिन लगा के कुछ करते हैं, तो वो चीज़ें करवाना इस पर्सन को पसंद होगा। नेक्स्ट आ रहा है लवर्स, बहुत ज़्यादा जेमिनाई एनर्जी है, बहुत ज़्यादा रोमांटिक पर्सन होंगे। नेक्स्ट आ रहा है फूल, हमेशा न्यू बिगनिंग की तरफ आगे बढ़ने, बढ़ना पसंद करते होंगे। नेक्स्ट आ रहा है जस्टिस, लीब्रा की एनर्जी आई है। जस्टिस वाले पर्सन है, फेयर पर्सन है, बैलेंस पर्सन है, किसी के साथ अन्याय करते नहीं होंगे, अपने साथ अन्याय होने नहीं देते होंगे। दूसरी चीज़ है फूल आया है तो ये पर्सन न्यू बिगनिंग को आ, समझने में ज़्यादा मतलब एम्फेसिस करते होंगे। मान लो कुछ आ, लड़ाई झगड़ा हो गया, ठीक है, तो शुरुआत कोशिश करेंगे कि रिजॉल्व हो जाए, और अगर नहीं रिजॉल्व हो रही है तो उस चीज़ को छोड़कर अपने आप जो है अपने रास्ते पे चलेंगे। ये किसी का पीछा करने वालों में से नहीं है। नेक्स्ट आ रहा है लवर्स का कार्ड है, जेमिनाई एनर्जी है, बहुत ज़्यादा इस पर्सन को आपसे रोमांटिक जेस्चर्स करना पसंद होगा। इस पर्सन की जो love language होगी वो लगभग जो है जैसे कभी-कभी किसिंग कर ली या हग कर लिया या फिर जो है टच वाली जो है love language होगी, जिसमें एक्सप्रेस तो वो कर रहे हैं लेकिन वो शब्दों से एक्सप्रेस नहीं कर रहे हैं, इस तरीके की चीज़। जैसे कि यहाँ पे कृष्ण राधा वाली एनर्जी है तो अनकंडीशनल love है यहाँ पर, और बहुत ज़्यादा इंटेंस love है कि जिस तरीके से कहा जाता है कि आपके लिए थोड़े पॉजेसिव या प्रोटेक्टिव भी होंगे, चाहे मेल हो चाहे फीमेल हो। कई लोग सोचते हैं कि फीमेल्स प्रोटेक्टिव या पॉजेसिव नहीं होती, उनसे ज़्यादा कोई पॉजेसिव नहीं होता, ठीक है। तो इस तरीके की एनर्जी है। चलिए देखते हैं इस पर्सन की कुछ पर्सनालिटी या कोई कोई रैंडम मैसेज मिल जाए हमें। लाइफ कोच, पर्सनल ट्रेनर तो हो सकते हैं, जिम जाना पसंद करते हो, कोचिंग करते हो, किसी भी तरीके की कोचिंग करते हो या पढ़ाते हो बच्चों को। नेक्स्ट आ रहा है अट्रैक्टिव एथलेटिक, तो हो सकता है इस पर्सन को स्पोर्ट्स बहुत ज़्यादा पसंद हो। नेक्स्ट आ रहा है इंटेंस, इंटेंस नेचर है, इंटेंस आईज हो सकती हैं। नेक्स्ट देख लेते हैं डेडिकेटेड डिग्निफाइड, तो इनकी रिस्पेक्ट बहुत ज़्यादा होगी, लोग जो है इन्हें रिस्पेक्ट करते होंगे। डिसेंट डिसाइसिव, तो ये पर्सन जो है बहुत ज़्यादा डिसाइसिव होंगे, डिसीजन लेने में यकीन रखते होंगे और डिसेंट वे में बात करते होंगे। सोल सर्चिंग, तो ये जो है अपने मन की बात को हमेशा ध्यान देकर सुनना पसंद करते होंगे। नेक्स्ट आया है I am obsessed over you, तो उन्हें जो है ऑब्सेशन की तरीके से उन्हें ऐसा लगेगा कि आपके ऊपर ऑब्सेशन है इस पर्सन को। नेक्स्ट आ रहा है पैशन, तो पैशनेट पर्सन होंगे, अपने काम के प्रति भी पैशनेट है और इंटीमेट लाइफ में भी ये पैशनेट पर्सन रहेंगे। नेक्स्ट आ रहा है इंजीनियर, इंजीनियर हो सकते हैं। फूडी, खाने पीने का शौक हो सकता है, या फिर जो है रेस्टोरेंट का काम करते हो या फूड कार्ट्स लगवाते हो, इस तरीके की चीज़ है। नेक्स्ट आ रहा है मिस्टीरियस, थोड़े से मिस्टीरियस पर्सन होंगे, अपने बारे में ज़्यादा बताना पसंद नहीं करते होंगे। फेयर या वीटिश, तो जो कलर है मतलब कॉम्प्लेक्शन जो है वो फेयर या वीटिश होगा, हालांकि ज़्यादातर लोगों का यही होता है। नेक्स्ट ले लेते हैं गवर्नमेंट जॉब, गवर्नमेंट जॉब हो सकती है किसी तरीके की। फैमिली ओरिएंटेड, ये पर्सन फैमिली ओरिएंटेड होंगे। नेक्स्ट देख लेते हैं पेरिस, पेरिस जाना पसंद होगा या इच्छा हो इनकी कि पेरिस जाएं।
You feel like home to me, तो उन्हें ऐसा लगता होगा कि आप जो है एक होमली पर्सन हो। रिस्पॉन्सिबिलिटी, रिस्पॉन्सिबल पर्सन होंगे ये। पिज़्ज़ा पार्टी, इन्हें पिज़्ज़ा खाना पसंद होगा या पिज़्ज़ा पार्टी बहुत ज़्यादा पसंद होगी, या फिर जो है आपको ये पिज़्ज़ा पार्टी में मिले। ग्रीक गॉड फीचर्स, तो इनके जो है फीचर्स बहुत अच्छे होंगे। नेक्स्ट आ रहा है लॉन्ग आर्म्स, इनकी जो बाहें होंगी वो बहुत लंबी होंगी। ईस्ट एशियन, तो ईस्ट एशियन भी हो सकता है। ईस्ट एशियन में जैसे जापान हो गया या आ, जो आसपास की जो कंट्रीज हैं, हो सकता है, हालाँकि सभी लोगों के लिए रेजोनेट नहीं करेगा। नेक्स्ट आ रहा है एवरेज हाइट, इस पर्सन की एवरेज हाइट होगी। अट्रैक्टिव लेरिंग्स, तो लेरिंग्स जो है, जो वॉइस बॉक्स है वो बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव होगा। मेल के जो है वो बहुत थोड़े प्रोमिनेंट होते हैं। नेक्स्ट आ रहा है एडवेंचर स्पोर्ट, तो इस पर्सन को एडवेंचर स्पोर्ट बहुत ज़्यादा पसंद है। गोइंग फॉर शॉपिंग, शॉपिंग पसंद होगी। और नेक्स्ट आ रहा है ही और शी लव्स चिल्ड्रन और पेट्स, एक और निकाल लेते हैं। एम्बिशियस, तो ये पर्सन बहुत ज़्यादा एम्बिशियस पर्सन भी होंगे। तो चलिए देखते हैं कुछ सिग्निफिकेंट डिटेल्स, कुछ जो है ज़ोडिएक साइन देख लेते हैं। Aries, Sagittarius, Pisces and Taurus. तो ये जो है कुछ सिग्निफिकेंट आपके लिए ज़ोडिएक साइन हो गए। अब कुछ मंथ्स देख लेते हैं, बर्थडे आता हो आपका या उनका। August, March, November, February and June. तो ये कुछ सिग्निफिकेंट जो है मंथ्स हो गए। चलिए देखते हैं कुछ significant alphabets. E, P, R, Y, G, N, U, D, N, एक और ले लेते हैं, और एस। तो ये जो है कुछ फर्स्ट नेम, मिडल नेम या लास्ट नेम में हो सकते हैं या बीच में भी आते हैं। नेक्स्ट देख लेते हैं कुछ नंबर्स। थ्री, इधर रखती हूँ, three, twenty six, twenty two, seventeen, twenty four, twenty seven, twenty, twenty three, twelve और सेवन। तो ये जो है कुछ सिग्निफिकेंट जो है बर्थडे की हो सकती है या एनिवर्सरी हो या कोई सिग्निफिकेंट आपकी स्पेशल date भी हो सकती है कुछ डेट्स में, ठीक है। तो चलिए देखते हैं कुछ सॉन्ग के लिरिक्स जिस वजह से वो जो है अपने एक्सप्रेस करना चाहेंगे अपनी feelings को। पहला आ रहा है राजा को रानी से अकेले हम अकेले तुम मूवी का। नेक्स्ट आ रहा है कुछ ना कहो 1942 अ लव स्टोरी। और नेक्स्ट देख लेते हैं कि उनके मन में आपके लिए किस तरीके की feelings हैं। Dancing on my own Calum Scott का बहुत अच्छा गाना है। नेक्स्ट आ रहा है तेरा चेहरा सनम तेरी कसम से। तो आप जो है इसके लिरिक्स देख सकते हो जिस तरीके से वो आपकी तरफ एक्सप्रेस करेंगे अपना love को। चलिए देखते हैं इस एनर्जी से रिलेटेड कुछ चार्म्स। तो यहाँ पर जो एक डॉग बोन आई है, तो यहाँ पे पहले भी आया था कि पेट लवर हो सकते हैं ये। नेक्स्ट आ रहा है की आई है, तो हर चैलेंज की की जो है मतलब सोल्यूशन जो है वो इस पर्सन के पास होगा और उन्हें बहुत अच्छी तरीके से आता है। दूसरी चीज़ ये भी है कि आपकी ज़िंदगी में blessings आ रही हैं। की का मतलब ये है कि जो ताला बंद था अभी तक वो जो है ताला खुल रहा है। नेक्स्ट आ रहा है थर्ड आई चक्रा आ रहा है, अपने intuition पे भरोसा करना और ये पर्सन भी अपने intuition पे भरोसा करेंगे। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पर एक शेल आई है, तो जो रिजर्वनेस है उसको थोड़े से खोलने की कोशिश करना। कैंसर एनर्जी है यहाँ पर, हालांकि pile 1 में भी आई थी, प्रोमिनेंट थी वहाँ तो कैंसर एनर्जी, लेकिन ज़रूरी नहीं है। तो यहाँ पर जो है जो भी आपकी जैसे स्कॉर्पियो एनर्जी यहाँ पे ज़्यादा आ रही है, तो अपनी जो रिजर्वनेस है उसको थोड़ा सा खोलने की कोशिश करना। जैसे मैंने नया सेगमेंट स्टार्ट किया था कि आपका कोई क्वेश्चन हो, चाहे इस reading से रिलेटेड हो चाहे कोई और क्वेश्चन हो, वो आप सोच सकते हो। आपको वो क्वेश्चन किसी को बताना नहीं है, उसका आंसर भी किसी को बताना नहीं है। जो आप पूछना चाहते हो उसके मैं आंसर्स निकाल रही हूँ। पहले आप अपना क्वेश्चन पूछ लीजिए मन में। उम्मीद है आपने अपना क्वेश्चन पूछ लिया होगा। चलिए मैं उसके लिए कुछ आंसर्स निकाल रही हूँ। सब लोगों के लिए अलग अलग तरीके से रेजोनेट करेंगे ये आंसर्स। तो पहला आ रहा है वन ईयर। वन ईयर में आपका कोई काम बन सकता है जो आपने क्वेश्चन पूछा है। कमिंग फ्राइडे, कमिंग फ्राइडे को ये काम हो सकता है या किसी से मिलना हो। नेक्स्ट आ रहा है हैव पेशेंस, थोड़ी सी पेशेंस रखना। और नेक्स्ट आ रहा है within new, within next few months. तो बार बार वही चीज आ रही है कि सबके लिए अलग अलग चीजें होंगी। जो भी आपने सोचा है, जिस तरीके का काम या जो भी आप किसी से मिलना चाहते हो, तो उस चीज का आंसर जो है वो ये है। तो pile नंबर 2 ये थी आपकी reading. उम्मीद करती हूँ आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरा कंटेंट, रीडिंग्स और एनर्जीज अच्छी लग रही हैं तो प्लीज इस Channel को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you.